आज तो 15 अगर्ष्ट है, आज स्कूल में मजा ही आ जाएगा, चलो मैं स्कूल जाने के लिए निकलता हूँ अरे मेरे सारे दोस्त आज दिखाई नहीं दे रहे हैं, चलो मैं उनको बुला के आता हूँ रोहित, मोहित, अमित, गौरव, कहां हो तुम लोग? मैं इदर हूँ, बोल क्या कान है? अरे आज स्कूल नहीं जाना क्या? आज तो चुट्टी है ना? हाँ निराज, इतने सुबर सुबर तु क्यों सबका उला रहा है? तुम लोग पहले नीचे आओ, मैं समझाता हूँ अरे भाई चुट्टी के दिन तुझे स्कूल जाकी क्या करना है? अरे आज के दिन चुट्टी क्यों है? वो आपको पता है? नहीं 15 अगस्त 1947, यानि कि आज के ही दिन हमारा देश आजाद हुआ था और इसी दिन को सेलिब्रेट करने के लिए आज के दिन चुट्टी दी जाती है अच्छा ये बात है? आज हमारे स्कूल में फ्लैग वॉस्टिंग का पोग्राम है, तो हम सबको जाना है, चलो सभी जब के हम स्कूल चले हम, स्कूल चले हम गुड मारिं टीजटर गुड मारिंग वॉस्टिंग मैडम फ्लैग होस्टिंग कब होगा? क्योंकि बात में मुझे ब्यूटिपार्लर भी जाना है जल्ध ही होगा बेटा लेकिन में बाहर तो अभी फ्लैग दिखी नहीं रहा है नीरज तुम इधर आओ आया में नीरज तुम प्रिंसिपल की ओफेस में जाओ और देखो कि प्रिंसिपल आये है की नहीं और आये हो तो उनसे पूछना की फ्लैग होस्टिंग का प्रोग्राम कब करना है सर मैं पुछ रही थी की फ्लैग होस्टिंग कब करना है बस अभी दास्मेंट में शुरू करेंगे मैंने पियान को बेजा है सारी तेयरी करने के लिए ठीक है मैं सब को बता देता हूँ ठैंक यू सर अरे ये कौन लोग है और ये प्रिंसिपाल की ऑफिस में क्यों जा रहे है चलो मैं खिर्की से जा के देखता हूँ अरे इनके हाथ में गंस क्यों है आज दमाका करना है तम लोग त्यार हो न अरे हम तो कई दिनों से आज के दिन के इंधिदार कर रहे थे एक बात सुनो सारे बच्चों को मैं मारूंगा और तुम लोग टीचर्ज को खतम कर देना मैं सभी बच्चों को बास्केट वाल कोट में बलाता हूँ तुम लोग अपनी अपनी पजीशन ले लेना ठीक है बास अरे ये प्रिंसिपाल तो सब को मानने की साजिस कर रहा है मुझे कुछ करना पड़ेगा अरे ये प्रिंसिपाल तो जा रहा है सब को लेने अब मैं क्या करूँ इससे पहले वो कुछ करे मुझे ही कुछ करना पड़ेगा अरे इधर तो आतंगवादी खड़ा है इधर से जाना खतरनाक हो सकता है चलो पीछे के रास्ते से जाता हूँ अरे यार इधर भी आतंगवादी खड़ा है अब क्या करूँ? एक काम करता हूँ ये खंजर से इसको मार देता हूँ इसके कपड़े भी पहन लेता हूँ और आतंगवादी होने का नातक करता हूँ ओए लड़की तू इधर क्या कर रही है? नीचे उतर जा और कोई भी अपनी जगा से नहीं इलेगा नहीं तो सब को मार दूंगा अरे तू नीचे क्यों आ गया? नमबर वन सुन इधर आ यार कपसे हाथों में खुजली हो रही है? गोली चलानी है मुझे लेकिन मुझे तो तुमको उड़ाना है क्या? अरे नमबर दो इधरा तुझसे एक बात पूछनी है हाँ बोल यार मरने के बाद क्या होता है? तुझे पता है? नहीं अब पता चल जाएगा तुझे मैंने तीनों आतंगवादियों को मार दिया है लेकिन अभी भी एक आतंगवादी हमारे बीच में मौझुद है और वो आतंगवादी हमारा प्रिंस्रिपाल ही है ये प्रिंस्रिपाल भी इस आतंगवादियों के साथ मिला हुआ है मारो साले को आज तो तुम लोग मुझे मार दोगे लेकिन हम स्कूल में तरंगा लहराने नहीं देंगे स्कूल पे तरंगा तो लहराएगा लेकिन अफसोस तुम उसे देखने के लिए जिन्दा नहीं रहोगे झाल के लिए हुआ है झाल झाल